हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, because बहुत से बच्चों ने बोला था कि सर इसके बारे में कुछ बताओ। Higgs boson, जिसको गॉड पार्टिकल बोलते हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हम क्या डिस्कस करने वाले हैं जो यूपीएससी के लिए रेलिवेंट है, कि क्या क्या चीज़ें यूपीएससी, किस टाइप का एक क्वेश्चन भी है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो किस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है उसके बारे में यहाँ पे इन्फॉर्मेशन हम कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले दोस्तों हमारे बहुत से कोर्सेज चलते हैं, जनरल स्टडी के कोर्सेज, ऑफलाइन बैच हमारा चल रहा है, ऑनलाइन है। इसके अलावा रिकॉर्डेड लेक्चर भी, अगर आप वेबसाइट के ऊपर विजिट करोगे, ये जहाँ पे आओगे तो आपको रिकॉर्डेड लेक्चर का कोर्स भी पूरा अवेलेबल मिलता है। सोशियोलॉजी का कोर्स सिमिलर उसी लाइन के ऊपर ऑफलाइन बैच है, लाइव ऑनलाइन क्लासेस हैं, प्री रिकॉर्डेड यहाँ पे लेक्चर हमारे मिलते हैं। इसके अलावा पीएसआईआर कोर्स, उसके अभी हमारा offline batch, online and pre recorded यहाँ पे क्लासेस हमारी मिलती हैं। तो जहाँ पे अगर आपको इंटरेस्टेड है, आपको लगता है कि हमें तैयारी करके कुछ आगे करना है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, अगर आपको ठीक लगे, अगर आपको लगता है कि हमें समझ आ रही है तभी, अदरवाइज़ नहीं, बाय फोर्स कुछ नहीं करना, ठीक है जी, ओके। तो यहाँ पे हम Higgs boson की बात करते हैं, तो ये है बेसिक इन्फॉर्मेशन। लेकिन बेसिक इन्फॉर्मेशन बहुत से बच्चों को समझ नहीं आएगी, स्पेशली जो नॉन साइंस बैकग्राउंड है। तो हम थोड़ा सा स्टार्टिंग करते हैं बिल्कुल जीरो लेवल से, ठीक है जी, ओके। मैं उसी पोर्शन को टच करूंगा जो यूपीएससी के लिए रेलिवेंट है, बाकी हमने कुछ नहीं करना है इसके अंदर। तो सबसे पहले हम ये मानते थे कि एटम जो है वो ही स्मॉलेस्ट है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद बोला नहीं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन भी होते हैं इसके अंदर। तो फिर थोड़ा धीरे धीरे इसको हमने ब्रेक डाउन किया। <clears throat> उसके बाद बात हुई कि नहीं, ये भी नहीं, कुछ इनसे भी स्मॉल है जो इनको बनाता है। तो उस, उन पार्टिकल को भी साइंस ने धीरे धीरे ढूंढा, और जब ये सभी मिल गए तो इससे जो स्टैंडर्ड, जो एलिमेंट्री पार्टिकल का मॉडल है वो पूरा कंप्लीट हो गया। अब ये स्टैंडर्ड पार्टिकल फिजिक्स का जो मॉडल था, इसके अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ आपको दिख रहे हैं मैटर की जनरेशन है, फोर्स कैरियर्स हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन ये हमें पढ़ना नहीं है, हमें बेसिक ध्यान क्या देना है। हमने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया, एक है फर्मियंस, दूसरा है बोसन। बोसन बेसिकली फोर्स है, ठीक है दोस्तों, एंड जो फर्मियंस है ये मैटर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है जी, ओके। अब यहाँ पे पहले है एक क्वार्क, इसके दो पार्ट है, दूसरा है लेप्टॉन। क्वार्क को अगर हम देखें तो ये हाइड्रोन फॉर्म करते हैं, इसके अंदर दो सब टाइप होते हैं, बेरियंस एंड लेप्टॉन। ये प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन की फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये इलेक्ट्रॉन की फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। सो यहाँ पे हमें समझ आया, हमने क्या सोचा था, एटम है, एटम से it mean smallest कुछ भी है, हम प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं। अब उनको भी कोई बना रहा है, वो यहाँ पे आपको बेरियन, लेप्टॉन देखने को मिलते हैं। सो इनसे भी स्मॉलर कुछ है, तो यहाँ से इसने जो पार्टिकल फिजिक्स को कंप्लीट कर दिया। दूसरा है फोर्स। फोर्स है जैसे फोटोन है, तो अगर आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है, ये दोनों है अगर, तो न्यूक्लियर फोर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ग्रेविटॉन है ग्रेविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो यहाँ पे ये टोटल हमारा कंप्लीट होता है। जनरल अंडरस्टैंडिंग चाहिए बस, यहाँ पे आपको थोड़ा सा आइडिया चाहिए, इसके अलावा पूरा इसको डिटेल में भी नहीं हमने देखना कि क्या क्या इसके अंदर होता है। अब यहाँ तक तो हम मामला फिट हो गया।
अब यहाँ पे हुआ क्या कि जब Higgs boson की हम बात करते हैं तो उस टाइम के ऊपर ये था कि कुछ ना कुछ फील्ड है और भी, कोई और भी पार्टिकल है। तो पहले तो साइंटिस्टों ने देखा कि यार ठीक है, हम ये मानते हैं कि कोई भी चीज़ जो स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करती है उसको हम नॉर्मली मासलेस मानते हैं, ठीक है। सो it means photon जो है, फोटोन को हम मासलेस मानते हैं, लेकिन ये क्वार्क वगैरह हैं, इनको कौन जो मास कौन देता है, ये क्वेश्चन था कि इनका मास कहाँ से आता है, अगर फोटोन के अंदर क्यों नहीं मास है और इनके अंदर क्यों मास है। अब ये क्वेश्चन एक था। तो फिर जब पीटर हिग्स ने भी बोला तो उन्होंने बोला कि जो दुनिया है यहाँ पे अगर यूनिवर्स है, यूनिवर्स के अंदर कोई पार्टिकल एग्जिस्ट नहीं करते, पार्टिकल एग्जिस्ट नहीं करते, बेसिकली फील्ड एग्जिस्ट करती हैं, फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करेगी, अगर उसके अंदर कुछ डिस्टर्बेंस आई इलेक्ट्रॉन फॉर्मेशन होती है। सिमिलरली क्वार्क फील्ड है, अगर उसके अंदर डिस्टर्बेंस आती है क्वार्क्स बनते हैं, ठीक है। इसी तरह उन्होंने बोला एक फील्ड है जिसको बोलते हैं हिग्स फील्ड, हिग्स फील्ड। जब हिग्स फील्ड के अंदर डिस्टर्बेंस होगी तो यहाँ पे बनते हैं Higgs boson particle, Higgs boson particle. अब इसको प्रूव कैसे करें, तो ये दिक्कत थी। तो यहाँ पे प्रूव वाला पोर्शन हम बाद में चूज़ करते हैं, लेकिन जो पहला क्वेश्चन था हमारा कि जो वेरियस अगर हम फोटोन का देखते हैं वो मासलेस है और बाकियों का मास क्यों है, उन्होंने बताया कि जो हिग्स फील्ड है ये दुनिया के अंदर पार्टिकल है उनको मास प्रोवाइड करती है। हिग्स फील्ड क्या प्रोवाइड करती है, ये मास प्रोवाइड करती है। अब मास कैसे प्रोवाइड करती है, तो यहाँ पे उन्होंने बोला कि जो हिग्स फील्ड हर जगह एग्जिस्ट करती है, हिग्स फील्ड हर जगह एग्जिस्ट करती है, तो अगर मान लीजिए फोटोन है, फोटोन या इस फील्ड से पास करता है तो जितना ज़्यादा इंटरेक्ट करेगा, अगर ज़्यादा इंटरेक्ट करेगा तो उसका मास बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। लेकिन जो फोटोन है वो बहुत ही लेस इंटरेक्ट करता है, बहुत ही लेस इंटरेक्ट करता है, इसीलिए फोटोन जो है वो मासलेस है और बाकी जैसे जैसे पार्टिकल इंटरेक्ट ज़्यादा करते हैं उसी के हिसाब से उनका मास है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे इन्होंने सॉल्व कर दिया कि भाई जो पार्टिकल्स हैं उनका मास कहाँ से है, फोटोन का क्यों मास नहीं है, इसका क्यों है। दूसरा उन्होंने बोला कि हिग्स फील्ड जो है वो यूनिवर्स के अंदर एग्जिस्ट करती है। तीसरी बात जो हमें पता चली कि जो फील्ड है, फील्ड को आप डिस्टर्ब करोगे तो पार्टिकल बनते हैं, जैसे मैंने बोला आपको इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इलेक्ट्रॉन बनते हैं, है ना। सो it means कि अगर हिग्स फील्ड को हम डिस्टर्ब करेंगे, डिस्टर्ब करेंगे तो क्या बनेगा, Higgs boson पार्टिकल बनेंगे। अब ये एक्सपेरिमेंट करना था क्योंकि अभी तक हमने बता दिया कि हाँ ऐसा हो सकता है, लेकिन ये क्या एक्चुअल के अंदर है या नहीं, तो इसके लिए लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर बनाया गया। ये लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर के अंदर क्या है कि पार्टिकल को बहुत ही, जैसे एक लूप है बेसिकली, लूप के अंदर मैग्नेट काफ़ी यूज़ हुए हैं ताकि, क्योंकि because मान लीजिए मैं प्रोटॉन को यहाँ पे बहुत ही हाई स्पीड से भेज रहा हूँ, ये पूरे कर्व के अंदर कैसे रहेगा, तो इसको डायरेक्शन देने के लिए, क्योंकि अदरवाइज ये इसकी स्पिन भी चेंज हो जाएगी, है ना, टकरा जाएगा। तो मैग्नेटिक फील्ड काफ़ी ज़्यादा यूज़ की गई, एट लो टेम्परेचर ये सारा काम होता है और बहुत ही हाई स्पीड से अगर मैं मान लीजिए जैसे ये आप समझो पेन है, पेन और दूसरा पेन को अगर हम टकराएं दूर से बहुत ही हाई स्पीड से, और हम ये चाहते हैं इसकी निब जो है दूसरी निब से एग्जैक्टली टकराए और यहाँ पे ये ब्रेक हो, ठीक है। अब यहाँ पे जब पार्टिकल को हाई स्पीड से हम भेजेंगे, इधर भी पार्टिकल को हाई स्पीड से अपोजिट डायरेक्शन के अंदर कोलाइड करवाएंगे, तो यहाँ पे हिग्स फील्ड जो है जो एग्जिस्ट करती है, अगर मान लीजिए उसके अंदर डिस्टर्बेंस हुई, उसके अंदर कुछ डिस्टर्बेंस हुई, तो ये कोई पार्टिकल हम डिटेक्ट करेंगे क्या ये कोई पार्टिकल रिलीज करती है। अगर करती है it means कि ये जो कंसेप्ट है कि फील्ड एग्जिस्ट करती है वो पार्टिकल बनाती है, तो ये हमारा प्रूफ हो जाएगा। तो इसी एक्सपेरिमेंट के अंदर इन्होंने जब ये किया तो हिग्स फील्ड के अंदर डिस्टर्बेंस हुई जिसको पार्टिकल जनरेट हुई, जिन्होंने बोला Higgs boson पार्टिकल इसको बोला। सो, यहाँ पे दो तीन चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में देनी है। तो एक तो लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर कहाँ पे है, स्विस फ्रेंच बॉर्डर, और बाकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लिखी है। दूसरा जो दुनिया के अंदर जो आ, हम बोलते हैं कि जो पार्टिकल को मास प्रोवाइड करता है वो हिग्स फील्ड प्रोवाइड करती है। हिग्स फील्ड बेसिकली जनरेट करती है Higgs boson पार्टिकल। अब यहाँ पे इसको गॉड पार्टिकल क्यों कहा गया, तो इसका हमें आंसर थोड़ा सा मिलता है। एक तो जब स्टार्टिंग के अंदर भी इन्होंने बोला कि यार इसको डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल है, तो इसीलिए इस फ्रस्ट्रेशन के अंदर भी बोला जा रहा है कि इसको गॉडमैन पार्टिकल बोला गया। उसके बाद बुक आई, उसका भी नाम रखा गया, लेकिन पब्लिशर ने उसका नाम गॉडमैन पार्टिकल से चेंज करके The God particle रख दिया। और मतलब बेसिकली ये मीडिया से ही ओरिजिन हुआ है इसका नाम का, ऐसा नहीं है कि ये पार्टिकल कुछ गॉड से रिलेटेड कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलती। तो तीन चार पॉइंट है, तो क्विकली हम रिवाइज कर लेते हैं। एक तो फंडामेंटल जो फोर्स है Higgs boson, ठीक है दोस्तों, हिग्स फील्ड है जो जो अदर पार्टिकल को मास प्रोवाइड करती है, फोटोन क्यों मासलेस है उसके बारे में हमने पढ़ लिया। हिग्स फील्ड जो हर जगह एग्जिस्ट करती है उसके अंदर डिस्टर्बेंस होगी तो पार्टिकल बनेंगे। उसके अलावा जो कुछ पार्टिकल हैं जिसके बारे में हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए वो यहाँ पे लिखे हैं, तो इसको आपने थोड़ा सा ध्यान में रख लेना है। इसके अलावा कुछ फोर्स है, फोटोन है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है, बाकी nuclear force and graviton gravity force, ठीक है जी। लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पे डिस्कस की है। ओके, सो यहाँ पे अगर हम देखें तो अब रिसेंटली इन्होंने जो लेटेस्ट जो साइकिल है लार्ज हैड्रॉन का, because हर बार उसको अप्रूव कर रहे हैं, इंप्रूव कर रहे हैं। अब दुनिया के अंदर इन्होंने बोला अराउंड I think इसका 27, अगर आप देखोगे 27 किलोमीटर लॉन्ग ट्रैक है, तो ये कोई 100 किलोमीटर का ट्रैक भी बनाने की कोशिश कुछ कंट्रीज़ कर रही हैं कि हम ये टनल बेसिकली टनल बना लें तो उसके अंदर और ज़्यादा स्पीड से आएगा तो हमें और भी चीज़ें देखने को मिलेंगी। लेकिन वहाँ पे अगेन पॉलिटिकल और ये सारी चीज़ें रहती हैं जिसकी वजह से काफ़ी अभी नेसेंट स्टेज पे ये सारा है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ये देखो 2013 के अंदर यूपीएससी के अंदर क्वेश्चन है, जो Higgs boson पार्टिकल को एफर्ट किया गया, डिटेक्ट किया गया, इसकी डिस्कवरी की इंपॉर्टेंस क्या है, तो यहाँ पे आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हो। ये क्वेश्चन उस टाइम का है तो उसी टाइम के हिसाब से आपका यूपीएससी आंसर भी देगी, तो यहाँ पे आप इसको ट्राई कीजिए। ईजी क्वेश्चन है, डिफिकल्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं है इसके अंदर। सो this is all दोस्तों, सो मिलते हैं next time, thank you very much.